Hello friends, this is Raj Yadav and welcome back to smart CG update. दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग ये देखने वाले हैं कि सेंट्रल जो है केंद्रीय क्षेत्रीय छात्रवृत्ति योजना के लिए नोटिफिकेशन आया हुआ है और जो भी मेधावी छात्र हैं, जो भी टैलेंटेड स्टूडेंट हैं, उन लोग को जो सेंट्रल गवर्नमेंट की तरफ से छात्रवृत्ति मिलने वाली है उसकी पूरी डिटेल हम लोग देखने वाले हैं कि कौन-कौन इस छात्रवृत्ति के लिए पात्र होगा और किसको किसको ये छात्रवृत्ति फॉर्म भरने को मिलेगा और किसको स्कॉलरशिप सेंट्रल गवर्नमेंट की तरफ से मिलेगा आगे की पढ़ाई के लिए। ठीक है, तो इसके बारे में पूरा डिटेल हम लोग देखने वाले हैं, तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। अगर वीडियो पसंद आता है तो लाइक और शेयर अधिक से अधिक अपने दोस्तों के साथ जरूर कर दीजिएगा ताकि वो भी इस सुविधा का लाभ ले सके। साथ ही लेटेस्ट अपडेट के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेंगे ताकि इस तरह के लेटेस्ट अपडेट जो है छत्तीसगढ़ से रिलेटेड आपको लेटेस्ट अपडेट समय-समय पर मिलते रहेंगे। तो आइए दोस्तों अपने वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आप देख सकते हैं कि ये छत्तीसगढ़ माध्यमिक शिक्षा मंडल रायपुर द्वारा जारी किया गया नोटिफिकेशन है। डेट है इसका 16/8/2021 यानी कि 16 अगस्त 2021। आप दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं ये एक प्रेस विज्ञप्ति है। इसमें क्या कहा गया है कि केंद्रीय क्षेत्रीय छात्रवृत्ति योजना महाविद्यालय एवं विश्वविद्यालयीन छात्र विद्यार्थियों के लिए नवीन एवं नवीनीकरण यानी कि नया और जो पुराना है उसका जो है नवीनीकरण है। ठीक है, यानी कि नया आवेदन भी कर सकते हैं और पहले आवेदन कर चुके हैं पिछले सालों में तो उसका नवीनीकरण भी आप कर सकते हैं। तो ये एक केंद्रीय क्षेत्रीय छात्रवृत्ति योजना है दोस्तों, सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा ये छात्रवृत्ति दी जाएगी। तो चलिए आगे देखते हैं इसमें क्या कहा गया है। आप देख सकते हैं इसमें आगे दिया गया है कि ऑनलाइन आवेदन करने की प्रारंभिक तिथि जो है 16/8/2021 है। ठीक है, 16 अगस्त 2021 को इसका ऑनलाइन आवेदन करने की तिथि इसकी जो शुरू हो चुकी है, ऑनलाइन आवेदन इसका स्टार्ट हो चुका है। दोस्तों आगे दिया गया है कि मानव संसाधन विकास मंत्रालय उच्च विभाग द्वारा वर्ष 2008-9 से कॉलेज एवं विश्वविद्यालयीन विद्यार्थियों के लिए संचालित केंद्रीय क्षेत्रीय छात्रवृत्ति योजना वर्ष 2015 से ऑनलाइन राष्ट्रीय ई छात्रवृत्ति पोर्टल एनएसपी के द्वारा किया जा रहा है। अब दोस्तों इसमें क्या कहा गया है इसको ज़रा समझिएगा। ये जो है कॉलेज स्टूडेंट के लिए है, ठीक है, कोई भी किसी भी कॉलेज में अगर अध्ययन कर रहे हैं आप या फिर किसी यूनिवर्सिटी में अध्ययन कर रहे हैं, ठीक है, विश्वविद्यालय और कॉलेज दोनों लिखा हुआ है यहाँ पर, तो आप जो है इस योजना का लाभ उठा सकते हैं। ये 2015 से जो है ऑनलाइन इसका फिलअप किया जा रहा है छात्रवृत्ति पोर्टल पर, ई छात्रवृत्ति पोर्टल पर, ठीक है। तो इसके लिए पात्र कौन-कौन होगा, मेन जो है स्टेप ये है आपका, ठीक है, मेन पॉइंट ये है कि पात्रता, पात्र कौन-कौन होंगे। कक्षा 12वीं में उत्तीर्ण मानविकी, विज्ञान, वाणिज्य विषय के वे विद्यार्थी जिनके प्राप्तांक 80 परसेंटाइल या उससे अधिक हैं एवं जिनके पालक की समस्त स्रोतों से वार्षिक आय 8 लाख या उससे कम है, वे महाविद्यालय में स्नातक पाठ्यक्रम में अध्ययन कर रहे हैं, छात्रवृत्ति हेतु तो आवेदन कर सकते हैं। इसको समझिएगा, एक एक करके मैं बड़ी आसान भाषा में आप लोग को समझाऊंगा। तो यह दिया गया है कि कक्षा बारहवीं में उत्तीर्ण मानविकी यानी कि ह्यूमैनिटी, ठीक है, विज्ञान यानी कि जो साइंस है, साइंस ग्रुप वाले और उसके अलावा वाणिज्य ग्रुप वाले, तो इसमें कुल मिलाकर के आप किसी भी सब्जेक्ट में अगर हैं, ठीक है, मानविकी में है, विज्ञान में है और वाणिज्य में है। विज्ञान का मतलब जो मैथ साइंस सभी आ जाएंगे इसमें, मानविकी में मतलब जितने भी ह्यूमैनिटी वाले सब्जेक्ट्स हैं सभी आ जाएंगे आपके आर्ट्स वाले, ठीक है। तो जितने भी आ, किसी भी सब्जेक्ट से अगर आप रिलेट करते हैं और अगर आपका परसेंटेज 80 परसेंटाइल से आ, जो है उससे अधिक है, परसेंटाइल में ये गिना जाएगा, ठीक है, तो 80 परसेंटाइल से अगर आपका अधिक है अंक जो है 12th में, उसके बाद उनके पालक की समस्त स्रोतों से आय, अगर उनके पारिवारिक आय जो है 8 लाख रुपए से कम है, यहाँ पर साफ दिया गया है 8 लाख रुपए या फिर उससे कम है, और वे किसी महाविद्यालय में स्नातक पाठ्यक्रम में अध्ययनरत हैं, ठीक है। और उसके अलावा अगर आप किसी भी महाविद्यालय में स्नातक में पाठ्यक्रम में आप लोगों ने अभी हिस्सा लिया हुआ है, ठीक है, ग्रेजुएशन में एडमिशन लिया हुआ है, तो आप इसके लिए इसकी छात्रवृत्ति के लिए आवेदन कर सकते हैं। अब दोस्तों इसको आवेदन कैसे करना है ये भी ये इस पर भी एक नज़र डाल लीजिएगा। इस पर आवेदन कैसे करना है, आवेदन हेतु राष्ट्रीय ई छात्रवृत्ति, राष्ट्रीय, ठीक है, राष्ट्रीय ई छात्रवृत्ति portal scholarship dot G O V dot in का उपयोग करें। वर्ष 2021 के लिए नवीन एवं 2016, 17, 18, 19, 20 नवीनीकरण, यानी आप पहले भी अगर आवेदन कर चुके हैं तो उसके लिए नवीनीकरण आवेदन करने की प्रारंभिक तिथि 16 अगस्त 2021 है। एनएसपी की जानकारी मंडल की website C G B S C dot N I C dot in पर, वेबसाइट देख लीजिए C G B S E dot N I C dot in पर भी उपलब्ध है। अधिक जानकारी के लिए एन एस पी के हेल्पलाइन नंबर, यहाँ पर हेल्पलाइन नंबर देख लीजिए, इस नंबर पर संपर्क भी कर सकते हैं, आपकी हेल्प की जाएगी। आवेदनों का महाविद्यालय स्तर पर ऑनलाइन वेरिफिकेशन होने के पश्चात ही माध्यमिक शिक्षा मंडल द्वारा ऑनलाइन वेरिफिकेशन किया जाएगा। क्या कहा गया है कि आवेदनों का महाविद्यालय के स्तर पर पहले ऑनलाइन वेरिफिकेशन किया जाएगा, इसके पश्चात माध्यमिक शिक्षा मंडल द्वारा ऑनलाइन वेरिफिकेशन किया जाएगा। अतः महाविद्यालय संबंधित छात्रों के छात्रवृत्ति के आवेदन प्रतिदिन ऑनलाइन वेरिफिकेशन उपरांत ही इस, इस कार्यालय को अग्रेषित करें। तो ये कुछ इम्पोर्टेंट इंस्ट्रक्शन और इम्पोर्टेंट जानकारी थी जो स्टूडेंट के लिए बहुत इम्पोर्टेंट है, वो सभी जानकारी मैंने यहाँ पर दे दी है।
आप जो भी इस योजना के अंतर्गत अपने आप को पाते हैं, ठीक है, जो भी इसमें क्राइटेरिया बताया गया है, तो अगर आप अपने आप को पात्र वहाँ पर पाते हैं तो आप बिल्कुल इसमें आवेदन करिए। आपको स्कॉलरशिप सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा अच्छी खासी स्कॉलरशिप दी जाएगी। ठीक है दोस्तों, इस वीडियो में इतना ही था। अगर जानकारी पसंद आई होगी तो लाइक और अपने दोस्तों के साथ अधिक से अधिक इसको, इस वीडियो को शेयर कर दीजिएगा। अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, तो क्योंकि छत्तीसगढ़ से रिलेटेड हर एक जानकारी, हर एक लेटेस्ट अपडेट आपको इस चैनल पर मिलती रहेगी। इस वीडियो में इतना ही था, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।